नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो वीडियो को देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि टाइम टू टाइम सारी इंफॉर्मेशन आपको मिले, क्योंकि stock market की सबसे पहले इंफॉर्मेशन इस चैनल पे मिलती है। साथ ही साथ इस तरीके का प्रॉफिट बनाना चाहते हैं और अभी तक अगर ऑप्शन में गैम्बलिंग कर रहे हैं, चार्ट के बेसिस पे लॉजिकल देखिएगा आगे ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको अच्छे प्रॉफिट देखने को मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहां पे एक बड़ा अपडेट आ रहा है यूएस चाइना से रिलेटेड, चेकआउट करिएगा। यूएस चाइना से रिलेटेड आज मार्केट में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है, काफी देखिएगा प्रेशर देखने को मिला। लेकिन अगर आप देखेंगे जियोपॉलिटिकल टेंशन एक बहुत ही सेंसिटिव एरिया है जो कि रशिया यूक्रेन की तरफ से बना हुआ है और चाइना ताइवान की तरफ से बना हुआ है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया पे अपडेट आ रहा है, जो अपडेट आ रहा है वो टाइम्स ऑफ इंडिया पे देखने को मिल रहा है। US China top diplomats to meet on high tension on Taiwan. तो आप समझ सकते हैं कि अभी हाल फिलहाल में चाइना ने एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट दिया था, उसके बाद आज यूएस चाइना के टॉप डिप्लोमेट्स मिलेंगे और इस पर्टिकुलर क्लैश को, कॉन्फ्लिक्ट को, टेंशन को देखिएगा कैसे सॉल्व किया जा सकता है, उस पे वार्तालाप होगी। और अगर सॉल्यूशन आ जाता है तो इससे अच्छी अपडेट एशियन मार्केट के लिए नहीं होगी, यानी कि एशिया के हर एक मार्केट के लिए इससे अच्छा अपडेट नहीं होगा कि अगर हम लड़े ना, चाइना ताइवान ना लड़े, रशिया यूक्रेन ना लड़े और ये युद्ध बंद हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ही बड़ा अपडेट आज आने वाला है और अगर ये देखिएगा डिप्लोमेट्स मिल रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी भी अभी अभी मैं आपको स्टेटमेंट भी दिखाऊंगा चाइना का, US China top diplomats to meet on देखिएगा ताइवान टेंशन। तो चाइना देखिएगा एज सच तुरंत रिएक्शन नहीं ले रहा है रशिया की तरह, वो एक पर्टिकुलर देखिएगा प्लेटफॉर्म पे आके वो ये जानता है कि हम हमारी इकॉनमी बैकफुट पे आएगी, बहुत सारी चीजें बैकफुट पे आ जाएंगी, तो उन सब चीजों को देखते हुए वो एक बार देखिएगा पूरी तरीके से एनालिसिस करना चाहता है कि कहां पे हम देखिएगा चीजों को समझदारी से क्या कर सकें, सही तरीके से सॉल्यूशन पे पहुंच सकें। तो ये चीज stock market के लिए भी बहुत अच्छी होगी अगर यहां पे सॉल्यूशन आता है। मैं अगर लगा रहा हूं, ये सुन लीजिएगा, अगर इसलिए चूंकि अभी यहां पे कोई हो सकता है नाखुश होके चला जाए, कोई खुश होके चला जाए, ये डिपेंड करेगा आफ्टर the देखिएगा मीटिंग। The Top US and Chinese diplomats. अब देखिएगा अभी प्रधानमंत्री जी देखिएगा पुतिन साहब से मिले थे तो उन्होंने साफ-साफ ये कहा था, बहुत ही आराम से कहा था कि देखिएगा दोस्ती अपनी जगह है, दोस्ती बहुत अच्छी जगह है, लेकिन ये लड़ने का समय नहीं है, ये वॉर का समय नहीं है, ये ग्लोबल ग्रोथ का समय है। ग्लोबल ग्रोथ यानी कि आप समझ सकते हो कि अगर वॉर ना हो रहा होता तो एट मंथ्स में stock market कहाँ पे होता, इकॉनमीज कहाँ पे होती हैं, आप समझ सकते हो, और ऐसा इन्फ्लेशन भी देखने को नहीं मिल रहा होता। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे टॉप यूएस चाइनीज डिप्लोमेट्स मिल रहे हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। मिलेंगे कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। सोरिंग टेंशन, टेंशन बहुत है ताइवान को लेकर। शो साइन ऑफ ईजिंग, अगर आप देखेंगे कोई ईज का साइन आने की उम्मीद है कि लाइक कोई बात हो जाए, किसी पर्टिकुलर देखिएगा तरीके से बात हो जाए कि ये चीज़ यहीं पे ख़त्म कर दी जाए, तो stock market के लिए सबसे अच्छा अपडेट होगा। Beijing issued new warning against the support for the Taiwan. और अब यहाँ पे दोनों चीज़ें हैं कि इसमें यूएस एक पर्टिकुलर कोई ट्रंप कार्ड खेल दे या फिर समथिंग देखिएगा कोई ऐसी चीज़ हो जाए जो चाइना को ना पसंद आए या फिर चाइना उसे एक्सेप्ट ना करे, तो वो भी चीज़ें आपको समझ के चलनी है। लेकिन अभी वार्तालाप के लिए गए, ये एक बहुत ही अच्छा अपडेट है चाइना की तरफ से और चाइना और ताइवान दोनों की तरफ से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर देखिएगा चाइना के set to meet on the sideline of the annual United Nation summit, their first encounter since extensive talk in July Bali where both side appeared optimistic more stability. तो आप समझ सकते हैं जुलाई के बाद से अब मीटिंग हो रही है। One month later house speaker Nancy Pelosi visit Taiwan. तो आपको पता है नैन्सी पेलोसी वहां पे गई थी और तब देखिएगा कई सारे वार्निंग सिग्नल चाइना की तरफ से आए थे और फिर यूएस ने भी रिएक्शन दिए थे। यूएस ने कई डिप्लोमेट्स भेजे ताइवान और बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। फिर चाइना ने ड्रिलिंग करी, समथिंग बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। तो उसके बाद ये पहली मीटिंग होगी और इस मीटिंग के बाद देखिएगा बहुत कुछ क्लियरिटी के साथ सामने आ जाएगा, क्योंकि जॉय बिडेन ने भी अभी कई बार इंटरव्यू में कहा है कि हम रेडी हैं, पूरी तरीके से सपोर्ट करेंगे ताइवान को, ताइवान की सॉवरेनिटी को, डेमोक्रेसी को, सबको हम सपोर्ट करेंगे। चाइना ने इसको बिल्कुल नज़रअंदाज किया है कि हम ऐसा नहीं करने देंगे, बहुत ही घातक परिणाम हो सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का देखिएगा सॉल्यूशन आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो सॉल्यूशन अगर बहुत ही अच्छा पक्ष में आएगा, इवन वार्तालाप को ही बहुत अच्छा माना जाता है, तो पक्ष में आएगा तो ये stock market के लिए सबसे अच्छी अपडेट होगी। क्योंकि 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 द हिंदू में अगर आप देखेंगे एक दिन पहले का आर्टिकल है कि चाइना ने फिर से शांति का प्रस्ताव रखा था ताइवान के पास। आप देख सकते हैं China willing to make effort for peaceful reunification with Taiwan, US Canada transit strait. तो आप समझ सकते हैं कि चाइना कहीं ना कहीं इस बात को शांतिपूर्वक खत्म कर लेना चाहता है, क्योंकि उसे पता है कि अगर वो वॉर में जाएगा तो वो बैकफुट पे आ जाएगा और बहुत ज़्यादा बैकफुट पे आ जाएगा। इसके कई कारण हैं, क्योंकि जीरो कोविड पॉलिसी के कारण ऑलरेडी वहां पे डिमांड बची नहीं है, रियल एस्टेट सेक्टर पूरी तरीके से डाउन हो चुका है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा ही देखिएगा प्रभावित हो चुकी है, और इस समय वॉर में चले जाना यानी कि अपनी इकॉनमी को 20 साल पीछे कर देना, तो ये कहीं से भी अच्छा नहीं होगा। आप समझ सकते हैं कि कई बार इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है, जाके चेक कर सकते हैं। The self governing island with the come under its control but the it would promote effort to achieve that peacefully, यानी कि अगर आप देखेंगे शांति वार्तालाप करके वो ताइवान को रीयूनाइट करना चाहते हैं, तो उन्हें शांति का प्रस्ताव भी रखा था और उसके बाद अब ये डिप्लोमेट से मिलने गए। अगर यहाँ से कोई पॉजिटिव आउटकम आता है तो वो बाजार के लिए बहुत ही अच्छा होगा। फर्दर कोई अपडेट आता है तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.